दोस्तों, क्या आप भी चूहों के आतंक से बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं? क्योंकि चूहे जब भी हमारे घर में आते हैं तो महंगी महंगी चीज़ों को काट देते हैं, ख़राब कर देते हैं। और सिर्फ यही नहीं, आप देखे होंगे चूहों के आने से बहुत ज़्यादा बीमारी फैल जाती है, इनके यूरिन और पैरों के थ्रू काफ़ी ज़्यादा बीमारी आ जाती है। और आप देखिएगा रात के टाइम बच्चों के पैर में कुतर डालते हैं, खाने पीने की चीज़ों में मुँह डाल करके उसको बर्बाद कर देते हैं, या तो फिर गलती से कभी खा लेते हैं तो हम बीमार पड़ जाते हैं। तो चलिए आज मैं आपको बताऊँगी चूहों भगाने का एक बहुत ही बढ़िया सा सॉल्यूशन। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए इस तरीके का एक प्लास्टिक कंटेनर, उसमें थोड़ा सा पानी ले लीजिए। पानी का क्वांटिटी आपको थोड़ा सा कम लेना है, ठीक है, क्योंकि इस पानी का इस्तेमाल लेकर के हम सॉल्यूशन बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है तेज पत्ता। जैसे कि तेज पत्ता का एक बहुत ही अच्छा खुशबू होता है, जिसे कि हमें चूहों को आकर्षित करना है। तो इसलिए हम तेज पत्ता को कुछ इस तरह से इस पानी में डुबो के रखेंगे आधा से एक घंटे के लिए, ताकि तेज पत्ता का जितने भी फ्लेवर रहेगा, जितने भी एरोमा रहेगा, वो पानी में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। दोस्तों, भले चूहे सांप देख नहीं सकता है, लेकिन इसकी जो सूंघने की शक्ति होती है ना, ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होती है। तो इसलिए चूहों को हम आकर्षित कर पाएँ, जिस वजह से हमें तेज पत्ता वाला पानी का इस्तेमाल यहाँ पर सॉल्यूशन बनाने के लिए करना है। आप चाहे तो दोस्तों आप तेज पत्ता की जो पानी है इसके जगह में आप देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि देसी घी का भी बहुत अच्छा खुशबू होता है, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया हुआ है। अब हमें लेना है गेहूं के आटा। तो आप जितना क्वांटिटी का बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से कम ज़्यादा क्वांटिटी इसका ले सकते हैं। फिर हम मिलाएंगे इसमें बेकिंग सोडा। जैसे कि बेकिंग सोडा चूहे के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि बेकिंग सोडा को खा करके ना चूहे हजम नहीं कर पाते हैं, डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, जिसलिए इस सॉल्यूशन को जैसे ही वो खाएंगे ना बहुत ज़्यादा तिलमिलाएंगे और घर छोड़ के भागने के लिए मजबूर हो जाएंगे। तो ज़रूर से आप बेकिंग सोडा डाल दीजिए। उसके बाद आपको डालना है तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर। और यहाँ पर दोस्तों जितने भी सामग्री आप डालेंगे ना उसको ड्राई फॉर्म में ही पहले अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिएगा। जैसे कि लाल मिर्च पाउडर बहुत ज़्यादा तीखी है, जिस वजह से उसको मिर्ची लगेगी और घर से भाग जाएंगे। तो फिर हमें डालना है इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी। तो जो तेज़पत्ता वाला पानी हमने तैयार करके रखा हुआ था ना, उसी पानी का इस्तेमाल लेकर के अब हमें सॉल्यूशन पूरी तरीके से बना करके तैयार कर लेना है। तो दोस्तों इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इस सॉल्यूशन को हमें तैयार करना है। जैसे कि यहाँ पर थोड़ा सा पतला सॉल्यूशन बनेगा, यानी कि थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में सॉल्यूशन को मैं बना करके तैयार करूँगी। लेकिन ध्यान रखिएगा एक बार में बहुत ज़्यादा पानी आपको ऐड नहीं करना है। इसी तरह से जैसे मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ, थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इस तरह से अच्छे से मिक्स करते जाना है। कोई भी लम्स इसमें नहीं होना चाहिए। तो इसी तरह से जैसे ही आप सॉल्यूशन बना करके तैयार कर लेंगे ना, तो आप देखिएगा इसका कंसिस्टेंसी इस तरह से होना चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक नहीं, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं।
अब हमें लेना है इस तरीके का जार। अगर दोस्तों आपके पास इस तरीके का खाली डिब्बी यानी कि जार है तो आप इसी का इस्तेमाल लीजिएगा। तो आपको क्या करना है, इस तरह से इसको आधा हिस्सों में काट लीजिएगा, यानी कि ऊपर वाला पोर्शन को आप काट लीजिएगा। तो जैसे कि दोस्तों इसमें ऑयल भरा हुआ था और इस तरीके का खाली जार मेरे पास नहीं था, इसलिए मैं उसकी जगह में इस तरीके का जार का इस्तेमाल ले रही हूँ। तो इसे भी हम आधा हिस्सों में देखिए कुछ इस तरह से कट कर लेंगे, यानी कि ऊपर वाला हिस्सा को कट कर लीजिएगा। अगर दोस्तों आपके पास बड़ा वाला तेल का जार है तो आप कोशिश कीजिएगा उसी को लेने का, क्योंकि उसमें ना सबसे ज़्यादा अच्छा होगा। तो फिलहाल मैं आपको इसी में करके दिखा रही हूँ। अब हम इसमें सॉल्यूशन को लगाएंगे। पूरा ही किनारों में आप सॉल्यूशन को बहुत ही अच्छी तरीके से लगा दीजिए, जैसे कि चम्मच की मदद से भी लगा सकते हैं या तो फिर ब्रश की मदद से भी लगा सकते हैं। जैसे कि पतला सॉल्यूशन है इसीलिए लगाने में दिक्कत नहीं आएगी। इसी तरह से पूरा ही किनारों में अच्छी तरीके से सॉल्यूशन को लगा देना है, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, सॉल्यूशन का एक मोटी सी लेयर जार के पूरा ही किनारों में इस तरह से लगा करके तैयार कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे तेल, यानी कि जार के अंदर साइड में कोई सा भी तेल आप डाल सकते हैं, जो भी तेल आपके पास है। और तेल को जार के अंदर साइड में पूरा ही अच्छी तरीके से लगा दीजिए। इस तरह से ब्रश की मदद से देखिए मैं अच्छी तरीके से लगा करके इसको तैयार कर ली हूँ। तो जैसे कि ये पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब देखिए दोस्तों, इस जार को आप क्या कीजिए, जहां पर भी आपको लगता हो कि आपके घर में इस जगह में चूहे बहुत ज़्यादा आतंक मचाते हैं, इस जगह में चूहे का आतंक बहुत ज़्यादा होता है, तो पर्टिकुलर आप उस जगह में रख सकते हैं। या तो फिर आपको अगर ऐसा लगता हो कि आपके घर में सिर्फ एक दो चूहे ही बाहर से आते हैं और सीधा किचन में घुसते हैं, तो आप क्या कीजिए, इस तरह से किचन काउंटर टॉप में रख लीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, जैसे ही चूहा अपने बिल में से खाने की तलाश में निकलेगा तो ज़रूर वो किचन काउंटर टॉप में आएगा और इस सॉल्यूशन को खाने के बाद देखिएगा वो बहुत दूर भागेगा, उसको बहुत ही बेचैनी महसूस होगा। और अगर दोस्तों आपके घर में डेली बाहर का चूहा आता हो तो आप क्या कीजिए, रात के टाइम जब आप लाइट वाइट ऑफ कर दे उस टाइम दरवाज़ा को आप खोल दीजिए, बलकनी का या मेन गेट का दरवाज़ा खोलने के बाद इस तरह से दरवाजे के सामने में है इस जार को आप रखा करें, इस तरह से रख लीजिए। इससे क्या होगा, जैसे ही चूहा आएगा तो सबसे पहले उसको ये सॉल्यूशन अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि इस सॉल्यूशन का खुशबू सूंघ करके वो सॉल्यूशन को खाने के लिए वो ज़रूर आएगा। और जैसे ही सॉल्यूशन को वो खाएगा, एक तो उसको मिर्ची लगेगी, दूसरा तो आप देखिएगा बेकिंग सोडा है तो बेकिंग सोडा को वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, जिस कारण उसको बहुत ही ज़्यादा बेचैनी महसूस होगा, इसलिए वो घर से बहुत दूर भाग जाएगा। या तो फिर गलती से अगर इस जार के अंदर वो फिसल के गिर जाए तो उसका हिम्मत ही नहीं होगा कि वो उठ पाए, क्योंकि तेल डाल के इसको मैं बहुत ही ज़्यादा स्लिपी बना दी हूँ। तो आप क्या कीजिए, फिर इस जार को लेकर के बाहर फेंक सकते हैं। है ना कितना यूज़फुल बढ़िया सा आइडिया।
और दोस्तों आपको और एक चूहे भगाने का रामबाण उपाय चलिए मैं आपको बताती हूँ, जिसके लिए आपको सॉल्यूशन वगैरह बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको चाहिए बाल। तो इस तरह से एक गुच्छा बाल ले लीजिए। तो आपके घर में अगर बहुत ज़्यादा चूहे हैं, चूहे का बहुत ज़्यादा बिल है, चूहे बहुत ही ज़्यादा आतंक मचाते हैं, तो आप क्या कीजिए, इस जो बाल का गुच्छा है ना, इस बाल का गुच्छा को आप चूहे का जो बिल है वहाँ पर डाल दीजिए। इससे दोस्तों ये होगा चूहे का स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है, जिस कारण हेयर का टच उसका स्किन में होगा ना तो उसको बहुत ही ज़्यादा चुभेगा, बहुत ही ज़्यादा इचिंग होगा, जिस कारण वो इरिटेट होकर घर से भाग जाएगा। दूसरा तो आप देखिएगा दोस्तों, जैसे कि चूहा सांप देख नहीं सकता है, तो इस कारण वो बाल को जैसे ही काटेगा ना, उसका पेट में बाल का टुकड़ा जाएगा तो वो डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा, जिस कारण क्या होगा उसको बहुत ही ज़्यादा बेचैनी महसूस होगा और इसलिए वो घर छोड़ के बहुत दूर भाग जाएगा और दोबारा आपके घर में कभी भी नहीं आएगा। तो इस तरह से चूहे के बिल में आप बाल का जो गुच्छा है उसको डाल दीजिए। तो जैसे कि देख रहे हैं मैं यहाँ पर सोफे के जो पाया है यहाँ पर इस तरह से फंसा के रखी हूँ, जैसे ही काटेगा तो इस तरह से उसको प्रॉब्लम होगा, वो भाग जाएगा। है ना कितना यूजफुल आइडिया। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो मैं यही पेंट कर रही हूँ। I hope आप सभी को आज का वीडियो यूजफुल लगा है। वीडियो यूजफुल लगने पे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का यूजफुल वीडियो आपको इस चैनल में दिखने को मिलेगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends, thanks for watching.